Students, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे 2014 के इंग्लिश के पेपर की ग्रामर यानी कि सेक्शन सी। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देख लीजिए, ये एमपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ 2014 का इंग्लिश का पेपर है, ठीक है, 2014 का है। इससे पहले के वीडियोस में मैंने आपको 2011, 2012 और 2013 के पेपर की ग्रामर एक्सप्लेन करा दी थी, ठीक है। और आज हम आ चुके हैं 2014 के पेपर पे, ठीक है। जैसा कि मैंने आपसे कहा है कि मैं आपको पूरे 10 सालों के पेपर की ग्रामर एक्सप्लेन कराऊंगा, इसी की ये सीरीज़ यहाँ पर चलाई जा रही है, ठीक है ना। तो चलिए हम इस पेपर की ग्रामर को समझते हैं। डायरेक्टली हम चलते हैं सेक्शन सी की ओर। तो ये हम आ गए हैं सेक्शन सी की तरफ, ठीक है। ये रहा हमारा सेक्शन सी ग्रामर, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 8 है, फिल इन द ब्लैंक। तो स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, have you blank space complaint against us, ठीक है। ये हमारे सामने ऑप्शन है मच, एनी, मेनी, बोथ, ठीक है। इन चारों ही में से हमें एक करेक्ट आंसर बता देना है। आप भी हमारे साथ में प्रैक्टिस कर सकते हैं, और अगर आपको इसका करेक्ट आंसर पता है तो वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में जाइए, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपना आंसर आप कमेंट्स कर दीजिए, ठीक है। चलिए जान लेते हैं इसके राइट आंसर के बारे में कि राइट आंसर क्या होगा। तो बच्चों, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकंड नंबर का एनी। जी हाँ, have you any complaint against us. अब एनी क्यों होगा ज़रा समझ लीजिए। देखो ये जो सेंटेंस है ये हमारा इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, हैव से स्टार्ट हो रहा है जो कि हेल्पिंग वर्ब है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क भी लगा हुआ है। तो कहने का मतलब ये कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस है इसीलिए एनी आएगा, क्योंकि इंटेरोगेटिव सेंटेंस में और नेगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। बाकी फिर आपको ज़्यादा कुछ ध्यान लगाने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि सेंटेंस हमारा इंटेरोगेटिव है इसीलिए यहाँ पे एनी आएगा। ये राइट आंसर हमारा एनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सेकंड की तरफ, जो कि बी वाला, we are going blank space a match today. चलो जल्दी से इसका आंसर बताओ आप। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, आप लोग टू प्ले के बारे में सोच रहे होंगे तो बिल्कुल सही है। We are going to play a match today, इसका राइट आंसर हमारा टू प्ले होगा, बिल्कुल सही है, टू प्ले। आपने यही सोचा होगा, इतना मैंने भी ये सोचा है, टू प्ले राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सी की तरफ, English is in many countries. चलो बताओ ज़रा इसका राइट आंसर क्या होगा। स्पीकिंग, स्पोकन, स्पीक, स्पोक। ज़रा सोच समझ के इसका आंसर बात देना, ठीक है। चलो जान लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा स्पोकन। जी हाँ, क्यों होगा? क्योंकि जो सेंटेंस है ये पैसिव वॉइस है, पैसिव वॉइस है, एक्टिव वॉइस नहीं है, स्पीकिंग बिल्कुल नहीं आएगा। English is spoken in many countries, English कई देशों में बोली जाती है, इसलिए जो राइट आंसर बनेगा वो हमारा स्पोकन है, वी थ्री।
सारे पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं हम, ठीक है ना। तो यहाँ पे स्पोकन आएगा, ये कंटिन्यूस सेंटेंस आपको लग रहा होगा, लेकिन यहाँ पर ये पैसिव वॉइस है, इसीलिए यहाँ पर आपको स्पोकन लगाना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, जो कि हमारा ये रहा आपका, ठीक है, ये रहा आपका डी नंबर का, मिस्टर शर्मा इज एम एल ए। चलिए जल्दी से कमेंट्स करिए, राइट आंसर क्या है इसका, एम एल ए। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर है वो एन है। इसको राइट करके देखोगे साउंड आपको वाउल मिलेगा, तो आप यहाँ पे एन लगा दीजिए, मतलब Sharma is an M L A. We keep our bread in the fridge, it does not go bad. इसका जो राइट आंसर होगा स्टूडेंट्स ये है हमारा सो दैट, ठीक है, जिसका मतलब होता है ताकि या जिससे कि भी इसका मतलब होता है। देखो we keep our bread in the fridge, हम अपने ब्रेड को फ्रिज में रखते हैं जिससे कि ये ख़राब ना हो पाए, ये ख़राब ना हो जाए, तो सो दैट जिसका मतलब होगा ताकि, राइट आंसर आपको लगा देना है सो दैट, ठीक है। चलो ये देख लो आप आंसर, पहले का एनी भरा था हमने, फिर टू प्ले लगाया था, स्पोकन था, एन था, सो दैट था, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं हम Do as directed, ये हम आ चुके हैं Do as directed पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 है, first question, he is ill he can't go to office. करना क्या है देखो, combine the pair of sentences to make a complex sentence using adverb clause. Adverb clause का यूज़ करके हमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है। तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है तो यहाँ पे देखो, ही इज़ इल, वह बीमार है, ही कांट गो टू ऑफिस, वह ऑफिस नहीं जा सकता है। तो कैसे बनाओगे, चलो देखो, स्टार्टिंग में आप ही लिखोगे, इसके बाद इज़ लगाओगे, अब इस इल से पहले लगा दीजिएगा सो, और यहाँ पर लग जाएगा इल, ही सो इल, यानी कि वह इतना बीमार है। अब दोनों सेंटेंस के बीच में लगा देते हैं दैट कि, इसके बाद लिखो he can't, he can't go to office, right, go to office में राइट कर देता हूँ यहाँ पे गो टू ऑफिस और फुल स्टॉप लगा दीजिए। अब रीड करिए, he so ill that he can't go to office, वह इतना बीमार है कि वह ऑफिस नहीं जा सकता है। इस तरह से हम इसको सो दैट से कंबाइन कर देंगे, ठीक है ना, ये राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन बी की तरफ। They were playing hockey, change to passive voice. अब देखो हमें इसे पैसिव वॉइस में बनाना है और पैसिव वॉइस का एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। तो पैसिव वॉइस तो आई थिंक अब आप बनाना सीख गए होंगे, चलो साथ में प्रैक्टिस करते हैं, देखते हैं राइट आंसर इसका क्या होगा। दे वर प्लेइंग हॉकी, करना क्या है हमें, इसको हमें पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो देखो कैसे होगा, स्टार्टिंग में हमें ऑब्जेक्ट चाहिए जो कि हॉकी है, तो हम यहाँ पे राइट कर लेते हैं हॉकी, हॉकी पास्ट की बात है, पास्ट कंटिन्यूस का सेंटेंस है, हॉकी सिंगुलर ऑब्जेक्ट है, इसलिए हेल्पिंग वर्ब हम यहाँ पे लगाएंगे वॉज, हॉकी वॉज। कंटिन्यूस है तो यहाँ पर हम लगाएंगे बीइंग, हॉकी वॉज बीइंग, और प्ले की थर्ड फॉर्म हम यहाँ पे यूज़ करेंगे played, hockey was being played by, और दे को आप रिप्लेस कर दो देम से, ठीक है, hockey was being played by them. इस तरह से ये पैसिव वॉइस बन जाएगा। पहले हमने ऑब्जेक्ट लिया हॉकी, हेल्पिंग वर्ब वाज इसलिए लगाई बिकॉज हॉकी हमारा सिंगुलर ऑब्जेक्ट है, कंटिन्यूस है, इसलिए हमने बीइंग लगाया। पैसिव में वी थ्री यूज़ करते हैं तो प्ले की थर्ड फॉर्म हमने प्लेड लिखी, बाय लिख कर देखो देम से रिप्लेस कर दिया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सी की तरफ। We saw very good movie yesterday, negative में चेंज करना है, पास्ट का सेंटेंस है सा जो कि वी टू है, पास्ट इंडेफिनिट का है, तो कैसे बनेगा देखो। सबसे पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट और पास्ट में हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं डिड, नेगेटिव बनाएंगे तो लगाएंगे not, we did not, saw की first form see, we did not see. इसके बाद यही अ वेरी पूरा आप लिख दीजिएगा ना same, we did not see a very good movie yesterday, ये इसका नेगेटिव बन जाएगा, ठीक है ना। तो हमने यहाँ पे वी के बाद हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे डिड, नेगेटिव है तो नॉट, और सा को आप बना देना सी, क्योंकि डिड नॉट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होता है स्टूडेंट्स, ठीक है ना। डिड नॉट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है, तो we did not see a very good movie yesterday, इस तरह से इसको नेगेटिव बनाएंगे। अब देखते हैं डी वाला, who are they I don't know, combine the pair of sentence to make a complex sentence using noun clause. Noun clause का यूज़ करना है, तो नाउन क्लॉज का यूज़ करना है तो कैसे होगा देखो भाई, नाउन क्लॉज का हमें यूज़ करना है तो ये जो हु है ये स्टार्टिंग में नहीं आएगा, ये बीच में आएगा, क्वेश्चन वर्ड बीच में आएगा। कैसे होगा देखो, पहले हम स्टार्टिंग करते हैं बाद वाले सेंटेंस से जो कि हमारा आई डोंट नो, तो हम राइट कर देते हैं I don't know, K N O W, I don't know. अब यहाँ पे आ जाओ तो स्टार्टिंग में यहाँ पे लिख दो हु, लेकिन अब ये नाउन क्लॉज है तो यहाँ पे हु आर दे ना करके हु दे आर और full stop. I don't know who they are, I don't know who they are, इस तरह से ये नाउन क्लॉज से कंबाइन होकर कम्प्लेक्स सेंटेंस बनेगा। तो आपको यहाँ पे आई डोंट नो को पहले लिखना है, इसके बाद हु आर दे को हु दे आर करना है, क्योंकि क्लॉज में यहाँ पर हु के बाद सब्जेक्ट आता है फिर हेल्पिंग वर्ब आती है, ठीक है। हु के बाद सब्जेक्ट आएगा और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी। तो I don't know who they are, मुझे नहीं पता कि वे कौन है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन ई की तरफ। The bag was yellow, the bag contain money. Combine the pair of sentences by using a relative clause. और रिलेटिव क्लॉज का यूज़ करना है, ठीक है। तो वो रिलेटिव क्लॉज का यूज़ करने के लिए जो कंजक्शन होते हैं वो कंजक्शन में हमारा हु होता है या हुम होता है, विच होता है, या दैट होता है ना, और भी होते हैं, लेकिन हु और हु का, हुम का यूज़ तो करते हैं हम पर्सन के लिए। किसके लिए? पर्सन के लिए। और विच और दैट का यूज़ करते हैं नॉन लिविंग थिंग के लिए। अब ज़रा देखो यहाँ पर सब्जेक्ट यहाँ पे द बैग है, द बैग है, यानी हु और हुम तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा। अब विच या दैट में देखो यहाँ पे सब्जेक्ट है द बैग, द बैग, तो इसको हम विच से कंबाइन करेंगे। किससे? विच से, क्योंकि सब्जेक्ट के प्लेस वाली नाउन को हटाते हैं तो विच लगाते हैं। तो कैसे करेंगे देखो, पहले आप लिख लीजिए द बैग, द बैग, ठीक है। अब दूसरे सेंटेंस का द बैग हटेगा, इसके प्लेस पर हम यूज़ करेंगे which, which, the bag which, फिर क्या है कंटेंट मनी, तो मैं यहाँ पर राइट कर देता हूँ C O N T A I N E D, the bag which content money. अब क्या बचा, वाज येलो, तो इसके बाद आप लिख दो was yellow, the bag which content money was yellow, ठीक है ना। इस तरह से इसको हम कंबाइन करेंगे रिलेटिव क्लॉज में, ठीक है। द बैग के बाद हमने विच लगाया और दूसरा सब्जेक्ट जो द बैग था इसको हटाकर बाद वाले सेंटेंस को लिखा। अब पहले में वाज येलो था तो इसको इसके बाद लिख दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं एफ पे। और neighbours live here for five years, ठीक है। Rewrite the sentence using correct tense of verb, verb की करेक्ट फॉर्म का यूज़ करना है। पहले देखो कौन से टेंस का है, उसी के अकॉर्डिंग तो हम वर्ब की करेक्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। देखो फॉर फाइव ईयर्स दिया है, यानी कि ये परफेक्ट कंटिन्यूस का है, और परफेक्ट कंटिन्यूस में हेल्पिंग वर्ब में हैज़ बीन या हैव बीन आता है और वर्ब में I N G लगता है। तो देखो और नेबर्स है यानी कि प्लूरल है, सिंगुलर नहीं है प्लूरल है। तो क्या करना है, ये और नेबर्स के बाद हेल्पिंग वर्ब लगा देना हैव बीन, हैव बीन, ठीक है। और ये जो लिव है ना, लिव, लिव में लगा देना I N G, लिविंग कर देना, बस बाकी सब कुछ सेम रहेगा। और neighbours have been living here for five years, neighbours के बाद हेल्पिंग वर्ब पहले हम हैव बीन लगाएंगे, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब हैज़ बीन या हैव बीन आती है। हमारा सब्जेक्ट यहाँ पे प्लूरल है तो हेल्पिंग वर्ब हम लगाएंगे हैव बीन, और लिव में लगा देंगे I N G, तो बन जाएगा लिविंग। तो और neighbours have been living here for five years, हमारे पड़ोसी यहाँ पाँच सालों से रह रहे हैं। और फुल स्टॉप ज़रूर लगाना, मतलब अभी मेरा सेंटेंस एंड नहीं हुआ, लेकिन जब एंड कर लो उसके बाद लगाना है ना, ठीक है। इस तरह से हमने ये ग्रामर को समझ लिया है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये थी हमारी ग्रामर 2014 के इंग्लिश के बोर्ड पेपर की, ठीक है। जल्दी हम नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे जिसमें 2015 के इंग्लिश पेपर की ग्रामर को समझेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। शेयर करने में कंजूसी बिल्कुल मत करा करो, क्योंकि आप लोग के लाइक और शेयर की वजह से मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, इसीलिए मैं आपसे लाइक्स के लिए और शेयर के लिए कहता हूँ। तो इस वीडियो को भी लाइक करो और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करो। चैनल पर नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.